हेलो एवरीवन, आप सभी को मैंने सूचना दिया था कि लगभग लगभग सभी ज़िलों में baseline पेपर लिया जाएगा। तो baseline पेपर लेने की बात जो है वो हंड्रेड प्रतिशत सही है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे आप लोगों को baseline पेपर से संबंधित कुछ प्रश्न दिखा देता हूँ। ये प्रश्न जो है बहुत ही महत्वपूर्ण है और कक्षा ग्यारहवीं का है, जीव विज्ञान वालों के लिए, ठीक है। तो देखो पहला प्रश्न क्या है। पहला प्रश्न है द्विनाम नामकरण पद, पद्धति के प्रस्तोता है। तो आपको क्या लेना है, यहाँ पे ए ऑप्शन को लेना है, लिनियस लेना है। दूसरा है निम्न में से कौन खाद्य कवक है, तो उत्तर लेना है आपको बी लेना है, एग्रीकस लेना है। साइनोबैक्टीरिया को निम्न में से किसके अंतर्गत वर्गीकृत किया गया है, तो यहाँ पे मोनेरा लेना है। चौथा प्रश्न है आ, अंडा देने वाला स्तनधारी है प्लेटी प्लेटिपस, प्लेटिपस लेना है। इसके बाद पांचवा है पर्णाभ पर्णाभ स्तंभ एक रूपांतरण है, तो तने का। कटोरिया पुष्पक्रम पाया जाता है यू यूफाबिया में ना, यूफाब्रिया, यूफार्बिया, सॉरी यूफार्बिया लेना है, ठीक है। इसके बाद सातवां प्रश्न है आकृत आवृत आवृत बीजियों तथा अनावृत बीजियों के जाइलम में सबसे बड़ा अंतर होता है। तो सबसे बड़ा अंतर क्या होता है, तो ब्लास्ट रेसे लेना है, ठीक है। इसमें ये थोड़ा सा डाउटफुल हूँ मैं यहाँ पे, ठीक है। चलो आगे देखते हैं। आ, इसके बाद है आठवां प्रश्न ना, पेरिडर्म में होता है, तो यहाँ पे आंसर आपको लेना है डी वाला ऑप्शन लेना है, आ, कार्क कैम्बियम लेना है, ठीक है। ये पूरा ले लेना है, डी ऑप्शन को लेना है अगर ये प्रश्न देखने को मिलेगा तो। निम्न में से कौन संयोजी ऊतक नहीं है, तो पेशी लेना है यहाँ पे। और प्रोटीन की फैक्ट्री कहा जाता है तो राइबोसोम को, ठीक है, तो राइबोसोम लेना है यहाँ पे ए ऑप्शन को। फिर ग्यारहवा देखो, एंजाइम की सक्रियता के लिए सबसे अच्छा तापक्रम रेंज है, तो यहाँ पे बी ऑप्शन लेना है पंद्रह से पच्चीस सेल्सियस, ठीक है। आगे देखो बारहवां प्रश्न, बारहवां प्रश्न क्या है, समसूत्री विभाजन की उस अवस्था का नाम बताइए जिसमें गुणसूत्र कोशिका के मध्य भाग में स्थित होते हैं, तो बी ऑप्शन लेना है, मेटाफेज लेना है, ठीक है। आगे देखते हैं, रक्षक कोशिकाओं में जब शर्करा स्टार्च में परिवर्तित हो जाता है तो रंध्र, तो रंध्र यहाँ पे उत्तर लेना है, बी लेना है, पूर्ण रूप से बंद हो जाता है, ठीक है। आगे देखते हैं, फिर चौदहवां प्रश्न है, बिंदु बिंदु स्राव में पौधों से पानी बहता है, तो बी ऑप्शन लेना है, जल रंध्र से। फिर पंद्रह है, कौन सा धातु आयन क्लोरोफिल का घटक है, तो यहाँ पे आंसर लेना है मैग्नीशियम लेना है। इसके बाद सोलहवां देखो, किन पौधों में प्राथमिक ग्राही होता है, तो बी ऑप्शन लेना है सी थ्री पौधों में।
सत्रह है, क्रेब्स चक्र प्रक्रिया कहाँ पाया, कहाँ होता है? तो उत्तर लेना है माइटोकॉन्ड्रिया लेना है। एक N A D H two के ऑक्सीकरण से प्राप्त होते हैं, तो यहाँ पे बी में लेना है तीन ए टी पी लेना है। इसके बाद है उन्नीसवां प्रश्न, केले को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? एथिलीन का, ठीक है, तो बी ऑप्शन लेना है यहाँ पे। बीसवां है, ट्रिप्सिन किसके पाचन से संबंधित है? तो प्रोटीन के पाचन से, तो सी ऑप्शन लेना है। कीटों के श्वसन अंग, तो यहाँ पे डी लेना है, ट्रैकिया लेना है, ठीक है। आगे देखते हैं, हृदय की दूसरी ध्वनि डब का संबंध किस कपाट के बंद होने से होता है? तो यहाँ पे अर्धचंद्राकार कपाट लेना है। फिर तेईसवां देखो, तेईसवां में है वैसोप्रेसिन संबंधित है मूत्र मूत्र सांद्रण से। फिर चौबीसवां देखो, कंदुक खल्लिका संधि पाए जाते हैं बाह्य में। कान में पाए जाने वाले झिल्ली जो है, ए ऑप्शन लेना है, टिम्पैनिक झिल्ली, ठीक है। तो पच्चीस, कुल पच्चीस प्रश्न आएगा आपके एग्जाम में, और ये सारे प्रश्न हो सकता है आपको देखने को मिल सकता है।